दोबारा कर जरा, चश्मा रह गया।
मैं तो काट दूंगा, आप शुरू कर दो।
बौद्ध साहित्य में एक देवदत्त नाम बहुत मशहूर है, लगभग इतना ही मशहूर है जितना कि भगवान बुद्ध का नाम दुनिया में मशहूर है। देवदत्त का नाम इसलिए मशहूर है क्योंकि देवदत्त के जो कार्य और कर्म रहे हैं वो बड़े अजीब से रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि देवदत्त जो थे वो बुद्ध के जो मामा थे सुपबुद्ध और मामी अमिता, उनके पुत्र थे। बुद्ध सिद्धार्थ जब बुद्ध बने और बुद्ध बनने के बाद जब उन्होंने लोगों को दीक्षाएं देनी शुरू करी, दीक्षा देनी शुरू करी, पढ़ाना शुरू किया, तो उसमें देवदत्त को भी उन्होंने सिखाया। और देवदत्त ने जो इद्धि बल है, इद्धि बल में बहुत अच्छा महारत हासिल की। इद्धि बल क्या होता है? इद्धि बल होता है अलौकिक बल। अलौकिक का मतलब है अलौकिक, अलौकिक यानी कि जो लोक से परे है। लोक का मतलब है शरीर के अंदर से या दुनिया के बाहर से जो पर है, यानी कि मनोवैज्ञानिक बल। मनोवैज्ञानिक जो बल है वो शरीर से अलग माना जाता है, अलौकिक माना जा जाता है। तो मनोवैज्ञानिक बल के वो मास्टर थे और वो सामने वाले को अपने मनोविज्ञान से बहुत अच्छा साध लेते थे और वो किसी को भी अपनी मनोवैज्ञानिक स्थिति की और उसकी देखकर उसको अपने पक्ष में मोड़ने की काबिलियत रखते थे और अपने विपक्ष में करने की भी काबिलियत मनोवैज्ञानिक लोगों को आ जाती है। जो देवदत्त की यहाँ कहानी का जिक्र है वो बड़े कमाल का है, क्योंकि देवदत्त के अंदर एक लालच आ गया। लालच क्या आया कि देवदत्त चाहते थे कि वो भिक्खु संघ की महंताई करें। महंताई मतलब प्रमुख बने, उसके अध्यक्ष बने। उन्होंने कई बार भिक्षु संघ को मांगा और भिक्षु संघ को तोड़ने की कोशिश भी उन्होंने की। और वो लगभग इस बात के लिए एक अंदर से उनको ईर्ष्या थी और वो बुद्ध के बैरी दुश्मन रहे। जब उनके अंदर एक, एक बैर आ गया, एक दुश्मनी आ गई, तो उसके बाद उनका जो इद्धि बल था, जो मनोवैज्ञानिक बल था, वो चला गया। क्योंकि अगर सच्चाई नहीं होगी तो बल काम नहीं करता, वो स्वतः ही चला जाता है। सच्चाई से आता है, सच्चाई से चला जाता है, वो चला गया। यहाँ जो कथा है वो कथा बहुत स्पष्ट और बहुत सुंदर है। राजगृह के अंदर यानी राजगीर के अंदर एक हाथी था वहां के राजा का, जो मनुष्य घातक था, यानी कि जो मनुष्य को देखते ही मार देता था या उसको कुचल देता था। उसका नाम था नालागिरी। कई जगह इसको नालगिरी भी बोला गया है।
उसका जो हत्तीशाला थी, यानी जहाँ हाथी रहता है, हत्तीसार, एलिफेंट स्टेबल, वहाँ वो गया देवदत्त। और वहाँ का जो नागपाल या गजपाल, नागपाल का मतलब है हाथी पालने वाला, नाग माने हाथी होता है, गज माने भी हाथी होता है, तो गजपाल या हाथ या जो नागपाल था उसके पास गया और वहाँ जाके उसने कहा कि जब श्रमण गौतम इस रास्ते से आए चल के, तो तुम इस हाथी को उनके रास्ते में छोड़ देना। जो फीलवान था, महावत था, गजपाल या नागपाल, उसने कहा ठीक है बनते। श्रमण गौतम अपना पूर्वा में, यानी कि सुबह और दोपहर के बीच का जो समय होता है, उसमें अपने भिक्खु संघ के साथ अपना अच्छे से चीवर को आच्छादित करके अपना भिक्खा पात्र लेके और समूह के भिक्खु संघ के साथ में उस रास्ते पे आगे बढ़ने लगे। उस रास्ते पे आगे बढ़ने लगे तो उस जो नागपाल था, जो गजपाल था, जो महावत था, फीलवान था, उसने उनको देख के और हाथी को खुला करके उधर छोड़ दिया। हाथी बहुत ज़्यादा प्रचंड था, बहुत ज़्यादा शक्तिशाली था और वो आदमी को मारने के लिए फेमस था, यानी मनुष्य घातक था। नाग ने, यानी हाथी को हम नाग भी बोलते हैं, तो नाग ने अपनी सूंड को उठाया, कानों को फैलाया और मनुष्य घात की तैयारी करने लगा, क्योंकि उन्हें उसे सामने से मनुष्य दिखाई देने लगे। बहुत तेजी से चिंगाड़ा, सूंड ऊपर उठाई, हाथ ऊपर उठाई और दौड़ने की तैयारी करने लगा। उसके देख के सारे भिक्खुओं ने खलबली फैल गई और सारे भिक्खुओं ने दाएं बाएं होने लगे और उन्होंने तीन बार भगवान बुद्ध से, यानी तथागत से निवेदन किया कि आप रास्ते से हट जाइए, ये हाथी मनुष्य घातक है, मनुष्य को मारने वाला है, आपको नुकसान हो जाएगा। मगर भगवान वहां से हटे नहीं, क्योंकि दीक्षा जो उन्हें निर्वाण प्राप्त हुआ था उससे वो निडर और अभय हो गए थे, उन्हें कोई भय नहीं होता था, इसलिए वो उस रास्ते में डटे रहे। लोग जो आसपास थे वो अपने अपने मकानों के ऊपर चढ़ गए, कोई पेड़ के ऊपर चढ़ गया और मकानों के ऊपर और पेड़ के ऊपर चढ़ने के बाद में वो तमाशा देखने लगे। जो भगवान बुद्ध के बैरी लोग थे, जो उससे उनसे अप्रसन्न थे, उन लोगों ने कहा, अहो अरे आज महाश्रमण मारा जाएगा। कोई महाश्रमण था, यानी कि वो पहले से मान रहे थे कि आज महाश्रमण जो है यानी बुद्ध मारे जाएंगे और ऐसा होगा कि लोग कहेंगे कोई महाश्रमण था। और जो उनसे प्रसन्न थे, जो अच्छे थे, वो लोग कहने लगे आप उस देर तक जिएं, खूब जिएं, अब नाग से नाग का संग्राम होगा, यानी नाग से नाग का संग्राम होगा। यानी नाग उन्होंने हाथी को भी कहा है और नागवंशीय जो यहाँ के लोग होते थे बुद्ध को भी नाग कहा उन्होंने कि नाग से नाग का संग्राम होगा।
नाग के बारे में आप जानते होंगे कि नाग से बहुत सारे शब्द बने हुए हैं, जैसे नागलोक है, नाग बाबा है, नागा बाबा है, नागरिक है, नागर है, नागपुर है, नागदेव, नागदेवी, नागार्जुन, नागों के बारे राजा भी हुए हैं। ये सारे सारे जो नाग से जितने भी शब्द हैं, ये सारे भारत के moolnivasi जो नाग लोग हैं उन लोगों के हैं। बुद्ध भी उनमें से एक है, क्योंकि यहाँ जिक्र आता है कि नाग से नाग का संग्राम होगा। मगर बुद्ध के पास में चार शक्तिशाली शस्त्र हैं। क्या है? जब कोई व्यक्ति बुद्ध बनता है तो उसकी सारी चीज़ें जो बुराई होती हैं वो चली जाती हैं, और जो उसके अंदर निकली बाहर निकल के आती हैं, जो उसके अंदर छुपी होती हैं, अनंत मैत्ता यानी कि अनंत मैत्री, उसके अंदर इतनी फ्रेंडशिप होती है, इतना इतना सुख होता है कि सामने वाला उसे देख के ही उससे दोस्ती कर लेता है, क्योंकि उसके अंदर अनंत मैत्री होती है, अनंत करुणा होती है, यानी इतनी करुणा होती है जिसकी कोई सीमा नहीं है। और अनंत मुदिता होती है, प्रसन्नता बहुत ज़्यादा होती है जो शरीर के अंदर से निकल के बाहर बाहर आती है। और अनंत समता होती है, समता यानी हर हालत में सुख में और दुख में वो समान बने रहते हैं, इसको अनंत उपेक्षा भी बोलते हैं। ये चार चीज़ें हर एक बुद्ध को मिलती हैं, और जो लोग Vipassana करते हैं, साधना करते हैं या पंचशील का पालन करते हैं, ये जैसे जैसे वो करते जाते हैं वैसे वैसे ये पांच चीज़ें उनके चेहरे से, उनके शरीर से अपने आप ऑटोमेटिक निकलनी शुरू हो जाती हैं। अब नाग जो आता है वहाँ से, यानी हाथी जो आता है, जिसको यहाँ बोला गया है, वो आने के बाद में जैसे जैसे आगे बढ़ता है और बुद्ध को देखता है कि बुद्ध के अंदर से एक अलग तरह की किरण आ रही है, अलग तरह की रोशनी आ रही है, तो जो वो गज है, जो नालागिरी नाम का गज है, उसको नाम दिया गया है, वो धीरे धीरे आता है और रुक जाता है। और बुद्ध के पास आते आते वो बिल्कुल रुक के और आगे के पैर नीचे करके बैठ जाता है और शांत होना शुरू हो जाता है। और शांत होने के बाद में भगवान बुद्ध उसको स्पर्श करते हैं, टच करते हैं। टच करने के बाद वो बिल्कुल कूल हो जाता है। उसका जितना भी प्रचंड रूप है, जितना भी उसकी बुराइयां हैं, वो सारी बुराइयां निकल जाती हैं। फिर भगवान कहते हैं भिक्खुओं से कि आओ भिक्खु आओ, इसको आके देखो। बाकी भिक्खु भी आते हैं, भगवान उसको एक बार और स्पर्श करते हैं, दो बार करते हैं। फिर वो सूंड से उनके पैरों से धूल उठा के अपने शरीर पर डालता है, ऐसी कथा के अंदर बताया गया है। और फिर पीछे यानी पलट के नहीं जा जाता, अपने पैरों से पीछे होता होता और बुद्ध को देखता हुआ वापस चला जाता है। ये घटना होती है और भगवान अपनी मैत्री से, करुणा से उसका दमन, दमन का मतलब है उसकी बुराइयों का दमन अंत कर, कर देते हैं। उस बात को देख के वहां जितने लोग हैं वो कहते हैं कि कुंजर मत नाग को मारो, कुंजर नाग को मारना दुख में है। कुंजर हाथी को बोलते हैं, वो कहते हैं कि कुंजर यानी कि हाथी। यहाँ देखिए कुंजर शब्द जो आया है वो हाथी के लिए भी आया, नाग के लिए भी आया, और कुंजर से कंजर भी बना हुआ है।
यानी कंजर और कुंजर, नाग और बुद्ध एक ही फैमिली के सारे शब्द हैं। तो कहते हैं कुंजर नाग को मत मारो, नाग को मारना ठीक नहीं है। अगर नाग को तुम मारोगे तो आपकी सुगति नहीं होगी, आपको पाप लगेगा, आप हमेशा बुरे लोक लोक में जाओगे, आपको चैन नहीं, नहीं मिलेगा। ऐसा करके लोग बोलते हैं। फिर लोग कहते हैं कि कोई कोई आदमी जो उद्दंडी लोग है उनको दंड से, अंकुश से और मार कर उनको ठीक करता है, मगर समण मुनि जो हैं, भगवान बुद्ध हैं, वो मैत्री और करुणा से लोगों को ठीक करते हैं। ये कहानी मैंने आपको इसलिए बताई है क्योंकि जब भी कहीं कहीं शादी फंक्शन में जाएंगे जहां बुद्ध की परंपराओं से शादी होती है, तो वहां पर महा मंगल अट्ठ गाथा या जय मंगल अट्ठ गाथा बताई जाती हैं। <clears throat> जय मंगल अट्ठ गाथा में जो तीसरी गाथा है वो गाथा ये गाथा है जो बताई जाती है। वो गाथा क्या है? नाला गिरिंग गजवरंगति मत्त भूतं दावग्गि चक्कमसनी सुदारुणंतं मेतंबुसेक विधिना जित्वा मुनिंदो तंग तेजसा भवतु ते जय मंगलानि। ये वहां पर बोली जाती है। ये तीसरे नंबर की गाथा है। इसमें नालागिरी जो है वो उस नाग का, उस कुंजर का, उस हाथी का नाम है। गजवरंग, गजवर का मतलब है गज माने हाथी, गजवरंग। अतिमत्त भूतंग, अति माने बहुत ज़्यादा और मत्त माने मदमस्त और भूतंग माने होना, यानी कि नालागिरी जो हाथी है वो बहुत ज़्यादा प्रचंड रूप से मदमस्त है, हुआ पड़ा है। दावग्गी, दावग्गी जो बोलते हैं वो जंगल की भयंकर आग को बोलते हैं, <clears throat> जिसको बोलते हैं दावाग्नि, यानी कि जंगल में जो आग लगती है वो बहुत भयंकर रूप से लगती है, उसको दावाग्नि बोलते हैं। चक्क मसनीब, इसमें जो चक्क मसनीब है, चक्क मसनीब का मतलब है कि चक्कर, चक्क का मतलब होता है चक्कर, गोल गोल चक्कर है, यानी कि थंडर बोल्ट है। आपने देखा होगा चक्रवात जो आता है, चक्रवात का मतलब यहाँ चक्कर और मसनीब का मतलब है थंडर बोल्ट, यानी बिजली कड़क रही है और तूफान आ रहा है, चक्रवात। तो बहुत बुरी आग है जो चक्री तरह घूम रही है और कड़क रही है। सुदारुणंतंग, सुदारुणंतंग का मतलब है कठोर रूप से, बहुत ज़्यादा भयंकर रूप से, अत्याधिक कठोर है, यानी अच्छी प्रकार से। फिर आता है इसमें शब्द मेतम बुसेक। ये मेतम बुसेक शब्द बहुत अच्छा शब्द है। मेतम बुसेक का मतलब है, मेत माने होता है मैत्री, अम्बुक माने होता है पानी और सेक माने होता है बौछार, यानी मैत्री के पानी की बौछार की उन्होंने, उन्होंने मैत्री उसके ऊपर फेंकी। इस विधि से, विधि ना मतलब इस विधि से, जितवा मुनिंदो, मुनिंदो ने इसको जीता। यहाँ जो मुनिंदो शब्द है ये बुद्ध के बहुत बाद में बना हुआ है। इसका मतलब है मुनियों के इंद्र, यानी मुनियों में सबसे श्रेष्ठ। मगर इंद्र जो शब्द है वो पाली का शब्द नहीं है। इंद्र शब्द, ब्राह्मण शब्द या जिस शब्द में आधा रे लग जाए वो शब्द पाली का नहीं होता, वो शब्द छांदस का होता है या बाहर से आया हुआ शब्द होता है।
उस शब्द को चूंकि वो पाली में है ही नहीं, यहाँ के लोगों के लिए वो शब्द है ही नहीं, इंद्र इंद्र यहाँ की शब्द है ही नहीं, ब्राह्मण यहाँ का शब्द है ही नहीं, जो भद्र है वो यहाँ का शब्द है ही नहीं, रुद्र यहाँ यहाँ का शब्द है ही नहीं। तो आधे रह वाले शब्द पाली के शब्द नहीं है, वो यहाँ के शब्द नहीं है। इसलिए ये जो अट्ठ मंगल गाथा है या जय मंगल अट्ठ गाथा है, ये बुद्ध के बहुत बाद में बनी है और जिसने भी बनाई है इसमें आधा रह जोड़कर इसको कोशिश की है कि वो यहाँ का करे। इंद्र से इसका लेना देना नहीं है। आप भी जय मंगल अट्ठ गाथा या जय मंगल दस गाथा या जय मंगल तीस गाथा या महामंगल गाथा या गाथा खाली या कोई भी कहानी आप पाली में या हिंदी में या किसी भाषा में बना सकते हैं। ये बाद में बनी है। ये स्तुति गायन है, बेसिकली महागान होता है, जो कहानियाँ अच्छी होती हैं उनको बताया जाता है, एक तरह से उनकी गाथा हैं बताई जाती हैं। तंग तेज सा भवतु तेज है मंगलानी का मतलब है तंग माने इस तेज से, तेज सा माने तेज से, भवतु माने हो, ते माने तेरा, और जय मंगलानी मतलब जय मंगल हो। तो ये गाथा नंबर तीन है जय मंगल अट्ठ गाथा की, और बाकी जो सात और गाथा हैं वो हम एक एक करके आपको बताएंगे। धन्यवाद।